नमस्कार साथियों, Gyanbooster ComputerShala में मैं दीपक जायसवाल आप सभी का स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में हमने वर्ड डॉक्यूमेंट में Table बनाने के छः तरीके सीखे थे। अगर वो वीडियो मिस हो गया हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर आप देख सकते हैं। और आज के वीडियो में Table के साथ प्रदर्शित होने वाले Design tab के प्रत्येक टूल को हम समझेंगे, लेकिन उससे पहले दो सेकंड रुकिए और बेल को एक्टिव कर लीजिए ताकि Table के साथ प्रदर्शित होने वाले लेआउट टैब के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। सब्सक्राइब तो आपने पहले ही कर लिया होगा। तो चलिए बिना विलंब किए कंप्यूटरशाला शुरू करते हैं। हमारे सामने एक Table प्रदर्शित हो रही है और इस Table में किसी भी सेल में अगर मैं क्लिक करूंगा तो ध्यान से देखिए ऊपर डिज़ाइन और लेआउट दो नए टैब एक्टिवेट हो गए। मैं फिर से कर रहा हूँ, मैं Table के बाहर क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए दोनों टैब यहाँ से चले गए हैं। और फिर से अगर Table में क्लिक करूँगा तो दोनों टैब फिर से अपीयर हो जाएंगे। ठीक है, तो आज हम Design tab के बारे में बात करने वाले हैं। Design tab में Table को डिज़ाइन करने के लिए, मतलब Table की फॉर्मेटिंग करने के लिए कई सारे पहले से बने बनाए स्टाइल्स आपको मिल जाएंगे, या और भी हम कुछ एडिटिंग करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे Table स्टाइल्स के बारे में। Table स्टाइल्स में इस ड्रॉप डाउन में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर कई सारे Table के फॉर्मेट आपको मिलेंगे जो अलग-अलग कलर से सुसज्जित है, और जो भी फॉर्मेट हमें पसंद हो या जिसकी भी ज़रूरत हो वो हमने सिलेक्ट किया। तो सिलेक्ट करते ही Table पर वो फॉर, अ, सेम फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाएगी। ठीक है, और अलग-अलग कई सारे फॉर्मेट्स हैं, आपको जो भी फॉर्मेट पसंद हो वो सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, अब ऐसे ही Table पर अगर हमने कोई स्टाइल अप्लाई कर दिया है तो यहाँ पर कुछ और भी ऑप्शंस हमें मिलेंगे, जैसे हेडर रो। हेडर रो पर हम क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर की सबसे पहली जो रो है यानी कि हेडर रो है वो आ, किसी अलग फॉर्मेटिंग में आ जाएगी। ठीक है, मतलब बाकी सारे रो से डिफरेंट दिखेगी। इसे फिर से अगर हम ऑफ कर देंगे तो नॉर्मल हो जाएगी। ऐसे ही फर्स्ट कॉलम पर क्लिक करेंगे तो पहला कॉलम जैसे कि सीरियल नंबर वाला कॉलम है वो हाईलाइटेड हो जाएगा। आप ध्यान से देखेंगे तो बोल्ड होता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा तो मैं एक काम करता हूँ, एक स्टाइल चेंज कर लेते हैं, जैसे मैंने कोई और स्टाइल ले लिया। ठीक है, अब फिर से करके देखते हैं। फर्स्ट कॉलम पर मैंने क्लिक किया तो पहला कॉलम नॉर्मल हो गया, और फिर से हम क्लिक करेंगे तो पहला कॉलम शेडिंग में आ गया है। ठीक है, तो हेडर, हेडर रो और फर्स्ट कॉलम दोनों का उपयोग आपको समझ में आ गया होगा। मैं पहले तो इन दोनों ऑप्शंस को बंद कर देता हूँ। अब टोटल रो पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे की जो रो है, टोटल रो भी हम उसको बोल सकते हैं, टोटल रो थोड़ी सी डिफरेंट हो जाएगी ये। ठीक है, ऐसे ही लास्ट कॉलम पर क्लिक करेंगे तो Table का जो सबसे आखिरी कॉलम है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा।
ठीक है, इसके बाद बेंड रो पर क्लिक करेंगे तो जितने भी रोज हैं उन सभी रो में एक एक रो डिफरेंट दिखेगी। मतलब पहला रो शेडिंग के साथ में है, दूसरा रो नॉर्मल है, तीसरा रो फिर से शेडिंग के साथ में है। मतलब ये है कि एक रो को छोड़कर, एक एक रो को छोड़कर एक एक रो हाईलाइटेड हो जाएगा ताकि पढ़ने में सुविधा हो। ऐसे ही बेंड कॉलम करेंगे तो जितने भी कॉलम हैं उन कॉलम में एक एक कॉलम हाईलाइटेड हो जाएगा और ये दूसरा कॉलम नॉर्मल रहेगा। ठीक है, मैं फिर से इसको भी ऑफ कर देता हूँ। इसके बाद शेडिंग ऑप्शन हमने होम टैब के दौरान भी किया था, Table में शेडिंग ऑप्शन आया था, तो जिस सेल को हमने सेलेक्ट किया है उस सेल का कलर हम शेडिंग के द्वारा चेंज कर सकते हैं। यही काम करने का दूसरा तरीका है Design tab में भी, मतलब वही ऑप्शन है, जितने भी सेल्स हम चाहें उतने सेलेक्ट कर लेंगे और शेडिंग में जाकर जो भी कलर चाहते हैं वो क्लिक करेंगे तो वही कलर शेडिंग के द्वारा आ जाएगा। अगर हम कलर को हटाना चाह रहे हैं, मतलब शेडिंग को हटाना चाह रहे हैं, तो सिलेक्ट किया और शेडिंग में जाकर नो कलर सेलेक्ट कर लेना है, तो सारे कलर वापस हट जाएंगे। ठीक है, इसके बाद पहले तो मैं इस Table को नॉर्मल कर लेता हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे बॉर्डर के बारे में। तो नॉर्मल Table लेने के लिए Table स्टाइल्स में ड्रॉप डाउन में मैं जाऊँगा, सबसे ऊपर मुझे मिलेगी प्लेन Table, तो हमारी Table बिल्कुल नॉर्मल Table की तरह हो जाएगी जैसे कि पहले थी। नेक्स्ट ऑप्शन है बॉर्डर। बॉर्डर से हम Table में कहाँ बॉर्डर चाहते हैं क्रिएट कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले तो मैं Table पर क्लिक करके सारी बॉर्डर्स को हटा देता हूँ। बॉर्डर के ड्रॉप डाउन में जाएंगे तो हमें कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से हमें अभी सेलेक्ट करना है नो बॉर्डर। तो देखिए सारी बॉर्डर Table से हट चुकी है। अब कहाँ हम बॉर्डर चाहते हैं और कहाँ नहीं चाहते हैं हमारी मर्जी। तो सबसे पहले जैसे मैं चाह रहा हूँ कि जो हेडिंग है वो थोड़ी सी डिफरेंट दिखना चाहिए, मतलब उस पर मैं बॉर्डर चाह रहा हूँ। तो बॉर्डर ऑप्शन में जाकर मेरे पास कई सारे तरीके हैं, तो मैं पहले सेलेक्ट करता हूँ बॉटम बॉर्डर। तो बॉटम बॉर्डर सेलेक्ट करते ही नीचे एक बॉर्डर क्रिएट हो चुकी है जिस रो को या जिन सेल्स को हमने सिलेक्ट किया है। ऐसे ही बॉर्डर में टॉप बॉर्डर सेलेक्ट करेंगे तो सिलेक्टेड सेल्स के ऊपर एक बॉर्डर क्रिएट हो जाएगी। मतलब ये कि जितना भी एरिया हम सेलेक्ट करते हैं या जितने भी सेल्स को सिलेक्ट करते हैं उतने सेल्स में राइट लेफ्ट टॉप बॉटम से बॉर्डर क्रिएट कर सकते हैं या बॉर्डर को रिमूव भी कर सकते हैं। ठीक है, और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे। अलग अलग डिज़ाइन की बॉर्डर हम यूज़ करना चाह रहे हैं तो बॉर्डर एंड शेडिंग ऑप्शन में जाकर भी हम कर सकते हैं। तो चलकर देखते हैं एक बार बॉर्डर एंड शेडिंग्स। तो यहाँ पर हमें अलग अलग किस्म की कई सारी बॉर्डर्स मिलेंगी। जो भी बॉर्डर हमें चाहिए वो हमने सेलेक्ट की, कलर कौन सा चाह रहे हैं बॉर्डर का कलर हमने सेलेक्ट किया, और विड्थ से बॉर्डर कितनी मोटी या पतली होना चाहिए, मतलब उसकी विड्थ क्या होना चाहिए हम सेलेक्ट कर लेंगे। और अभी आपको बॉर्डर यहाँ पर प्रीव्यू में दिखाई दे रही है, अगर बॉर्डर दिखाई ना दे तो ये जो चारों ओर पॉइंट दिखाई दे रहे हैं इनको आपको क्लिक करना है। ये बॉर्डर के ऑप्शन ही है, तो ऊपर नीचे बीच में कहाँ बॉर्डर हम चाह रहे हैं कहाँ नहीं चाह रहे हैं, इनको एक बार क्लिक करके आपको एक्टिवेट करना होगा। अगर आपको यहाँ पर प्रीव्यू में दिखाई ना दे रहा हो तो, और अगर दिखाई दे रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और ओके, तो ओके करते ही जितना एरिया हमने सेलेक्ट किया था उतने पर ये बॉर्डर क्रिएट हो चुकी है। इसके बाद बॉर्डर बनाने के लिए दूसरा तरीका है यहाँ पर लाइन स्टाइल्स। लाइन स्टाइल मतलब हम बॉर्डर जो क्रिएट करेंगे उसकी लाइन कैसी होना चाहिए, तो जो भी हमने अंदर जाकर किया था डायलॉग बॉक्स में वही यहाँ पर भी मिल जाएगा। जो भी बॉर्डर हम चाह रहे हैं वो हमने सेलेक्ट की तो हमारे सामने एक पेंसिल आ जाएगी और पेंसिल का यूज़ करके हम जहाँ पर भी जैसी भी बॉर्डर क्रिएट करना चाहें कर सकते हैं। ठीक है, पेंसिल का की विड्थ क्या होना चाहिए, मतलब कितनी मोटी या पतली होना चाहिए, हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने पेंसिल की विड्थ चेंज कर ली। पेन कलर, तो जो भी कलर हम चाहते हैं वो कलर हमने सेलेक्ट किया, जैसे मैंने ये कलर ले लिया और हमने ड्रॉ किया। तो जैसे ड्रॉ करेंगे उसी कलर में वही बॉर्डर आ जाएगी। ठीक है, तो ड्रॉ Table पर क्लिक कर दीजिए या फिर डायरेक्ट यहाँ से अलग-अलग प्रकार के लाइन स्टाइल्स ले लीजिए। विड्थ क्या चाहिए बॉर्डर की सिलेक्ट कर लीजिए, कलर कौन सा चाहिए सिलेक्ट कर सकते हैं। अब पेंसिल को हटाना हो तो ड्रॉ Table पर क्लिक कर देंगे या फिर कीबोर्ड से एस्केप कर देंगे तो पेंसिल हट जाएगी। अब बॉर्डर्स जो हमने क्रिएट की है, अगर मैं इन बॉर्डर को हटाना चाह रहा हूँ तो मेरे पास तरीका है एरेजर। एरेजर सेलेक्ट किया और जहाँ से भी हम बॉर्डर को हटाना चाह रहे हैं उतना एरिया हमें सिलेक्ट कर लेना है। तो जितना भी हमने सेलेक्ट किया है वहाँ से ये बॉर्डर रिमूव हो जाएगी। ठीक है, तो साथियों उम्मीद है आज की वीडियो में Design tab के ये सारे टूल्स आपको समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, किसी टूल को लेकर कोई प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ आपको समझ में ना आ रही हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं बेहतर तरीके से उस टूल को और अच्छे से आपको समझा सकूं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल को एक्टिव करना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।